नमस्कार दर्शकों, Bharat Tv में आप सभी का स्वागत है। आज मैं ये कहूँ कि Delhi के अंदर डेंगू की मार, पॉल्यूशन की मार, विकास की मार, महंगाई की मार, मार ही मार जनता झेल रही है। नेताओं की बात करें तो वो राजनीति करने से पीछे नहीं आ रही, चाहे आम आदमी पार्टी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो। हमारे बीच में आम आदमी पार्टी से ही आ, क्या नाम है, वार्ड अध्यक्ष वरुण अग्रवाल साहब है। वरुण अग्रवाल साहब क्या कहेंगे, राजनीति के अलावा कुछ और नहीं सूझ रहा, कहाँ कहाँ चली गई आज की तारीख में मानवता?
देखिए नमस्कार राहुल भाई, पहले तो सबसे पहले आपके दर्शकों को भी नमस्कार।
जी।
कि आपने कहा विकास की राजनीति, तो अभी हमारे क्षेत्र से विधायक,
जी। मैं विकास से पहले बात करूंगा कि आज की तारीख में प्रदूषण की जो मार जनता झेल रही है।
ठीक है, एक एक करके बात करते हैं।
जी।
डेंगू पे आपने कहा, प्रदूषण के ऊपर आपने कहा, तो देखिए विकास की जो आपने बात करी, विकास आज हमारे क्षेत्र में विधायक जी यहाँ पर भाजपा से हैं।
जी। जी। जी।
क्षेत्र की हर गलियाँ खुली पड़ी हैं, पाइपलाइन के नाम पे, गैस लाइन के नाम पे सारी सड़कें उधी हुई हैं, नालियों का बुरा हाल है, कहीं कोई इंतजाम नहीं।
जी। जी। हम्म।
कल क्षेत्र में Delhi सरकार की तरफ से 800 850 घाटों पे छठ पूजा का आयोजन किया गया था।
जी।
वहाँ पे भी किसी प्रकार की व्यवस्था जो Delhi सरकार की तरफ से की गई थी, एटलीस्ट उसको तो विधायक जी मेंटेन कर सकते थे। तो विकास के नाम पे तो क्षेत्रीय विधायक सिर्फ और सिर्फ अपनी शक्ल दिखाते नजर आते हैं, काम से तो बिल्कुल मतलब।
जी। Delhi की जनता जो इस समय पॉल्यूशन की मार से झेल रही है, उसके लिए आप क्या कहेंगे? डेंगू की मार भी झेल रही है।
देखिए मैं बताता हूँ, Delhi प्रदूषण की जो बात है, Delhi की एयर क्वालिटी पूरे साल के 11 महीने बहुत ही बेहतर रहती है।
जी। जी।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने अभी पिछले एक महीने से अपना ट्विटर पे डाटा शेयर भी करा है लगातार।
हम्म हम्म।
हमारा जो डेटा है 30 सितंबर तक, 30 अक्टूबर तक,
हम्म। कितना फेयर डाटा है?
सर फेयर डेटा ऐप है, एयर क्वालिटी इंडेक्स नापने के लिए ऐप है, आप पुराने दिखा
जी। का, कितना कितना काम कर रहा है स्मोक टावर? रोहताश नगर रोहताश नगर विधानसभा में स्मोक टावर लगा या नहीं लगा?
बिल्कुल काम कर रहा है सर। सर रोहताश नगर में अभी नहीं लगा है, क्यों लगा है?
जी।
विधायक
क्या कनाट प्लेस में लगा स्मोक टावर का असर यहाँ रोहताश नगर विधानसभा में पड़ रहा है?
नहीं पड़ेगा सर, कैसे पड़ सकता है उसकी रेंज?
तो या तो व्यवस्था क्यों नहीं जुटाए जुटा पाए?
सर धीरे धीरे है, अभी कनाट प्लेस में लगा है, उसके बाद बुराड़ी में।
जी। धीरे धीरे इंसान मर रहा है, पब्लिक मर रही है, हॉस्पिटलों में मेला लगा पड़ा है, मेडिकल स्टोरों पे मेला लगा पड़ा है, मोहल्ला क्लिनिकों पे मेला लगा पड़ा है।
हाँ यही तो सर ये सवाल आप किससे पूछना चाहिए हमें?
जी।
यहाँ का हमारा जो क्षेत्रीय विधायक है वो सोया हुआ है चैन की नींद, है ना, उनसे पूछना चाहिए। आपने स्मोक टावर की बात करी, हमारा स्मोक Delhi सरकार ने स्मोक टावर अपना कनाट प्लेस में लगवाया, बुराड़ी में लगवाया, तिमारपुर विधानसभा में लगाया, और भी सारी विधानसभाएं पाइपलाइन में एक के बाद एक लगाया जा रहा है।
जी। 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 विधायक तो यहाँ पे सरिता सिंह भी थी, उन्होंने क्यों नहीं फोकस करा?
सर स्मोक टावर का कंसेप्ट ये भी आया है ना, है ना, स्मोक, हाँ तो सरकार बिल्कुल गंभीर है पॉल्यूशन के लिए।
जी। पॉल्यूशन तो पॉल्यूशन तो सालों से चला आ रहा है। जी।
स्मोक टावर के साथ साथ एयर प्यूरीफायर लगाए जाते हैं, जनरेट डीजल जनरेटर के सेट पे बैन लगाया जाता है, और भी बहुत सारे इंतजाम किए जाते हैं जिसको लेके, और Delhi का प्रदूषण साल के 11 महीने सही रहता है।
जी।
इन दिनों क्षेत्रीय जो हमारे बराबर के सटे हुए राज्य हैं वहाँ पे पराली।
हवा हवाई हो गए, हवा हवाई हो गए दस दिन दस हफ्ते दस मिनट।
नहीं, ऐसा नहीं है, नहीं है।
हवा हवाई डेंगू की मार Delhi की जनता झेल रही है।
देखिए, डेंगू एक पीक हर तीन से चार साल में एक बार पीक सीजन ज़रूर आता है डेंगू का, है ना।
जी।
दस हफ्ते दस मिनट जो आपने कार्यक्रम बताया वो बहुत सक्सेसफुल कार्यक्रम है। हम लगातार पिछले तीन चार साल है।
कितना कामयाब है वो जनता जानती है, Delhi की जनता देख रही है, जब हॉस्पिटलों में जा रहे हैं तो नजर आ रहा है।
नहीं तो ये तो देखिए, ये कार्यक्रम क्या है, आपको और हमको इसकी जिम्मेदारी सरकार की नहीं है, Delhi सरकार अवेयर कर रही है आपको और हमको घर के बर्तन साफ करने हैं, हमको घर में रुका हुआ पानी रोकना है।
जी। जी।
इसके लिए Delhi सरकार ने कोई अधिकारी अपॉइंट नहीं करा है। Delhi इस कार्यक्रम के जरिए Delhi सरकार सिर्फ और सिर्फ आपको जागरूक करने का काम कर रही है।
जी।
अगर हम लोग अवेयर होंगे तो ऑटोमेटिकली हम अपना बचाव खुद कर सकेंगे डेंगू से, है ना। और एक चार या पाँच साल में एक बार ऐसा पीक सीजन जरूर आता है जहाँ पे
Delhi सरकार तो केवल कमाई के साधन कर रही है, शराब के ठेके खोलने का, शराब के ठेके।
जैसे शराब के ठेके, राहुल भाई कोई शराब का नया ठेका खुल रहा है क्या?
जी। रोहताश नगर विधानसभा में सुनने में आ रहा है कि बारह ठेके वो कर दिए, जिसके लिए विधायक जितेंद्र महाजन करम कमर कसे हुए हैं और प्रदर्शन पे प्रदर्शन जारी है।
तो अच्छा राहुल भाई एक चीज़ बताइए कि कोई नया ठेकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है क्या? आप आप भी पत्रकार हैं,
रोहताश नगर विधानसभा की बात करें, मंडोली रोड की बात करें, वहाँ वहाँ पे शराब का ठेका नहीं था लेकिन खुल रहा है।
आप मेरे को हाँ बताइए। तो हमारे यहाँ पे एक शुक्रवार चौक पे ठेका था वो बंद हो रहा है, मेन जीटी रोड पे ठेका था वो बंद हो रहा है, तो आप उसकी क्यों नहीं बात कर रहे?
जी। वहाँ वहाँ से बंद होकर के गली मोहल्ले मार्केटों में खोले जा रहे हैं।
मार्केटों में सर जहाँ भी देखिए, ये भी हमारी मेन मार्केट है, कमर्शियल मार्केट है, है ना, जहाँ भी खुलेंगे ठेका, जहाँ भी खुलेगा आपत्ति वहाँ के आस पड़ोस को ज़रूर होगी।
जी। जी।
जहाँ ठेके बंद हो रहे हैं उनकी क्यों नहीं बात करी जा रही? फिर कोई नया ठेका बनाया है तो बताइए आप मेरे को कि Delhi सरकार ने नए ठेके बढ़ा दिए, पुराने ठेके बंद करके नए ठेके बढ़ा दिए।
बहरहाल रोहताश नगर विधानसभा की बात करें तो कितना आ, काम नज़र आ रहा है?
काम के मामले में तो सर जीरो है अभी यहाँ पर। विधायक जी सिर्फ और सिर्फ होर्डिंग पोस्टर में नज़र आते हैं, कहीं किसी काम में नज़र नहीं आ रहे।
जी।
मैं आपको अभी कल आज ताज़ा ही उदाहरण बता रहा हूँ, सुबह चार बजे छठ पूजा का लोनी रोड पर घाट बना हुआ था, पानी वहाँ पे जीरो पानी था, जीरो पानी की व्यवस्था ना पीने के लिए था ना घाट में पानी था।
जी। जी।
आम आदमी पार्टी के मैं स्वयं चार बजे लोनी रोड के जल बोर्ड के ऑफिस पे गया, टैंकर की व्यवस्था कराई, तब जाके वहाँ पे घाट पे पूजा संपन्न हो पाई है। तो विधायक जी तो सिर्फ और सिर्फ पोस्टर होर्डिंग्स में नज़र आते हैं, क्षेत्र में विधायक जी बिल्कुल नजर आते हैं। इससे ज़्यादा तो कहने के लिए मेरे ख्याल से डूब
पूर्वांचल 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 समाज की अगर हम बात करें समुदाय की, तो Delhi सरकार ने अहम रोल दिखाया है कि 80 से 800 घाट।
बिल्कुल आप देखिए, पहले घाटों की जो थी हालत, हम लोग यमुना के किनारे जाके पूजा करते थे।
जी।
आज Delhi सरकार ने साढ़े आठ सौ घाटों पे इस बार पूजा हुई है, तो आपको घर के नज़दीक एक घाट की व्यवस्था कराइए, टेम्परेरी घाट की, ताकि एक सुविधाजनक आप पूजा कर सकें, एक बेहतर आपको स्थान और एनवायरनमेंट दिया मुहैया कराया जा सके।
जी। सांसद मनोज तिवारी जी के बारे में क्या कहेंगे, उन्होंने जो पर्दाफाश किया है आप लोगों का?
पर्दाफाश किस सेंस में?
यमुना की नदी।
यमुना की यमुना की नदी।
जी।
सर, मनोज तिवारी जो, अब मैं क्या कहूँ उनको, गाना गाना गाएं तो बेहतर है वो लोग।
जी।
अब उनकी Delhi में ये नौटंकी तो चल नहीं पा रही है, तो आए दिन वो कुछ ना कुछ ऐसा कुछ करने की कोशिश करते हैं जिससे वो हंसी के पात्र खुद ही बनते हैं। अब जैसे आप यमुना की बात कर रहे हैं तो वो गोकुल यमुना ये कालिंदी कुंज बैराज के पास गए थे, तो कालिंदी कुंज बैराज का जो एरिया है वो यूपी के वहाँ का जो बैराज कैनाल बोलते हैं जिसको, वो यूपी के व्यवस्था के अंतर्गत आता है।
जी जी। जी।
वहाँ पे पानी छोड़ा जाता है वहीं से, जिसके कारण वो झाग झाग के लिए अगर आप कह रहे हो तो वो व्यवस्था अपने ही मुख्यमंत्री के लिए खिलाफ एक तरीके से बोल रहे हैं, वो योगी आदित्यनाथ जी के खिलाफ बोल रहे हैं।
जी जी जी।
और जैसा कि कल मैं माननीय मुख्यमंत्री ArvindKejriwal जी को सुन भी रहा था कि उन्होंने भी एक वचनबद्ध तरीके से, एक संकल्पबद्ध तरीके से कहा है कि Delhi में यमुना को साफ़ करने की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री ArvindKejriwal जी की है और वो इसी टर्म में संकल्पबद्ध है यमुना की सफाई के लिए।
जी। पेट्रोल के दाम तो आपसे कम नहीं हो रहे।
पेट्रोल, बहुत अच्छा सवाल, मैं चाह भी रहा था कि आप पेट्रोल पे कुछ बात करें। देखिए, पेट्रोल को आप इस तरीके से समझिए, एक इंग्लिश में कहावत है कि when Tom decay money why Harry will pay.
जी।
मतलब जब टॉम ने पैसे चोरी करे तो हैरी क्यों पे करेगा उस वीत को?
जी।
भाई आपने साठ रुपये से पेट्रोल को एक सौ दस पे, यानी पचास रुपये आपने बढ़ा दिए, अब आप पाँच रुपये कम करके दिखावा कर रहे हैं।
जी। जी।
एक तरीके से ऐसे समझिए कि आपकी चोरी हुई है राहुल भाई पचास रुपये की घर में, है ना, और पुलिस कहती है जी वो चोर तो पकड़ा गया, बहुत अच्छी बात हो गई, पर बारात बरामदगी सिर्फ पाँच रुपये की हुई है। तो हमें समझना पड़ेगा ना वो उस चीज़ को। आपने बढ़ाए पचास रुपये हैं, आपने बढ़ाए पचास रुपये हैं, पर आपको मिले सिर्फ पाँच रुपये हैं। तो हमें समझना पड़ेगा कि पचास रुपये तो आपने बढ़ाए, कच्चे तेल के मार्केट में दाम स्टेबल थे, कोविड के टाइम में तो एक समय में जीरो के आसपास भी आ गए थे। Delhi सरकार को आज, हाँ तो
योगी सरकार ने भी तो कम करा, तो Delhi में ArvindKejriwal अगर कम कर देंगे तो क्या गुनाह हो जाएगा?
चलिए चलिए इसका भी मैं खेल आपको समझा देता हूँ। देखिए आप समझिए कि फरवरी में पांच राज्यों में चुनाव है और पांचों राज्यों में करीब करीब भाजपा की सरकारें हैं।
जी। जी।
तो ये खेल आप योगी सरकार को नहीं, भाई योगी के साथ साथ हिमाचल ने भी कम करा, उत्तराखंड ने भी कम करा, गोवा ने भी, तो आप वहाँ समझिए चुनाव आ रहे हैं भाई,
जी। चुनाव तो Delhi में भी है, Delhi नगर निगम के चुनाव हैं।
दिल नहीं, Delhi नगर निगम के चुनाव है, ठीक है, तो वहाँ भाजपा की भी बुरी हालत है।
जी।
अब भाजपा को लग रहा है कि कुछ ना कुछ करके कुछ ऐसा दिखाया जाए कि हम पब्लिक के लिए कुछ कर रहे हैं।
जी।
भाई पचास रुपए आपने बढ़ाया, पाँच रुपए कम करके क्या दिखाना चाह रहे हो? और यही पाँच रुपए सर इसको देखा जाएगा Delhi,
तो आप भी कम कर दो ना। अट्ठा अट्ठानवे रुपए यूपी में बिक रहा है, अट्ठानवे रुपए कुछ पैसे बिक रहा है, Delhi के अंदर भी आप क्या नाम है पाँच रुपए गिरा दो।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, Delhi सरकार ने भी अपनी तरफ से कहा है कि इसको पूरा एग्जामिन किया जा रहा है। Delhi सरकार ऐसा नहीं कि कोई नौटंकी करती हो, पूरे ठोस तरीके से इसकी जांच पड़ताल की जा रही है कि कितने ही हम जनता को सेवा दे, हो सकता है पाँच रुपये से ज़्यादा भी दिया जा सके।
जी। हम्म। जी।
तो Delhi सरकार भी आने वाले टाइम पे इस पर अपनी कुछ घोषणा करेगी, ज़रूर करेगी। पर सीधी सी बात है, हाँ कमाई तो सर कौन कर रहा है इस पे आप मेरे को बताइए।
फिलहाल तो कमाई कर रही है।
सातवां साल हमारी सरकार का चल रहा है और उनचास दिन की पहली सरकार भी चलाई थी, आज दो हज़ार तेरह से आम आदमी पार्टी से अपनी सरकार चला रही है।
जी।
तो आप मेरे को बताइए कि वैट के दाम Delhi में कब बढ़े?
पेट्रोल पे।
भाजपा की बात करें, झुग्गी वालों के लिए काम कर रही है, झुग्गी वालों के लिए झुग्गी सम्मान यात्रा निकाल रही है।
पहले राहुल भाई पेट्रोल की बात बीच में ही रह गई।
जी।
पेट्रोल भाई पिछले सात साल में Delhi सरकार ने अगर पेट्रोल बढ़ाए हो तो कम करने की बात।
जी।
Delhi सरकार तो बिल्कुल मिनिमम कमीशन पे काम कर रही है। बिल्कुल आप मेट्रोपॉलिटन पूरे देश की किसी भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ को उठा के देख लीजिए, आप मुझे एक सिटी बता दीजिए जहाँ पे पेट्रोल के प्राइस Delhi से ज़्यादा कम है। कोई एक सिटी आप मेरे को पूरे देश में बता दीजिए यहाँ पे Delhi से कम है पेट्रोल। तो ऑलरेडी बहुत कम पे हम काम कर रहे हैं पेट्रोल के रेट पे। फिर भी Delhi माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है हम इसको एग्जामिन करेंगे और जो भी हम जनता की भलाई के लिए कर सकते हैं इसमें ज़रूर कुछ ना कुछ कम करेंगे।
वरुण जी, आपने कहा राजनीति, राजनीति के अगर हम बात करें डेंगू को लेकर के नगर निगम कितनी मुस्तैद नजर आती है और खास तौर से रोहताश नगर वार्ड के अंदर।
देखिए, आपने जैसे डेंगू के बारे में कहा कि पूरी Delhi में डेंगू से हाहाकार मची हुई है अस्पतालों में, तो हमें समझना पड़ेगा।
जी। मैं भी मैं भी कह रहा हूँ और हॉस्पिटलों में लगा हुआ है तांता।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप सच्चाई कह रहे हैं, मेरी भी संज्ञान में है, मेरे संज्ञान में क्या है, आस पड़ोस में भी केसेस हैं डेंगू के एक दो।
जी।
तो आपको इस चीज़ के लिए नगर निगम की जिम्मेदारी थी कि दो से तीन महीने पहले दवाई का छिड़काव करना था।
जी।
आज हालात ये है कि फॉगिंग कहाँ कर रहे हैं मेरे को तो समझ नहीं आता सर।
वो तो फॉगिंग कर रहे हैं।
न मलेरिया
जी। फॉगिंग तो फॉगिंग तो आप लोगों ने भी करी थी, आपने भी मशीन जी जी।
आम आदमी पार्टी ने बीड़ा उठाया है, पर आम आदमी पार्टी ने, हमने लोगों ने जो करी है फॉगिंग, उसमें हम फोर्थ फ्लोर तक जाके नहीं कर रहे हैं।
जी।
मलेरिया विभाग जो एमसीडी के अंतर्गत आता है, वहाँ पे ना तो कर्मचारी हैं, जो गिने चुने कर्मचारी हैं, वो बस खाना पूर्ति हो रही है, फॉगिंग की दवा छिड़काव कर रहे हैं।
हम्म। जी।
दवा परचेस ही नहीं हुई एमसीडी में इस बार, फॉगिंग की जो दवा परचेस ही नहीं हुई, फॉगिंग किस चीज़ की?
जी।
आप खाली धुआँ धुआँ खाली धुआँ छिड़क रहे हो आप, जनता को बेवकूफ़ बना रहे हो।
तो खाली धुआं खाली धुआं छोड़ा है।
और धुआँ भी कहीं नहीं, मेरे, मेरी नॉलेज में तो नहीं है कि कहीं एमसीडी, जब से मुख्यमंत्री जी ने आह्वान करा है अपने आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं से कि भाई आप लोग घर घर जाके फॉगिंग का कार्य कराइए, तब से इन्होंने थोड़ा बहुत दिखाने, दिखावटी कार्य के रूप में इन्होंने फॉगिंग शुरू कराई है।
जी।
हम लोग, हमारी पूरी टीम विद दवाई, आपको मैं दिखा सकता हूँ, मशीन भी है, दवाई भी है, विद दवाई के साथ हमारी टीम फॉगिंग करा रही है।
जी जी।
पर ये सच में उतना पॉसिबल नहीं है जितना एक कार्य डेंगू विभाग या मलेरिया विभाग एक ड्यूटी के तहत करे।
जी।
हम लोग जो भी कर रहे हैं एक तरीके से उसको अवेयरनेस के कार्यक्रम की तरह मा, मान सकते हैं।
वरुण जी, मान मान माने में कोई, मैं ये कहूँगा अतिशयोक्ति नहीं होगी कि अगर काबू नहीं पाया गया तो हालत बेकाबू भी हो सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर, हालात काबू में नहीं है, इसीलिए तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को ये कमान अपने हाथ में लेने के लिए कहा है।
जी।
जब मलेरिया विभाग और एमसीडी, इतनी शर्मनाक बात है कि आपने दवाई तक परचेस नहीं करी है डेंगू की, आप किस बात के लिए कह रहे हैं हम फॉगिंग कर रहे हैं? आपके पास मलेरिया विभाग में काम करने वाले कर्मचारी नहीं है। फॉग सिर्फ फॉगिंग नहीं, घरों में दवाइयों का छिड़काव भी किया जाता है मलेरिया विभाग के।
जी।
आज कौन से घर में वो दवाई का छिड़काव हो रहा है? फोर्थ फ्लोर तक तो फॉगिंग वैसे भी नहीं पहुँचती, वहाँ तो दवाई का छिड़काव होता है, आप कहाँ करा रहे हैं?
नहीं पहुँचती। जी जी जी।
कबूल नगर में मलेरिया विभाग का ऑफिस है, वहाँ पे कर्मचारियों की संख्या बहुत ही सीमित है।
केवल राजनीति हो रही है।
सर राजनीति और ये मतलब हर चीज़ में भ्रष्टाचार है, उसे आप राजनीति कह लीजिए चाहे भ्रष्टाचार के लीजिए। जब आप दवाई खरीदी नहीं है, वो सारा पैसा भ्रष्टाचार के भेज चढ़ गया तो डेंगू तो फैलेगा ही फैलेगा।
जी।
पर इसको दूसरे तरीके से समझना पड़ेगा, ये सारा चुनावी खेल है। आपने पचास रुपये।
सारा चुनावी खेल है, वरुण जी ने क्लियर कर दिया, सारा चुनावी खेल है, चाहे Delhi हो यूपी हो, पांच स्टेटों के अंदर चुनाव होने हैं। पिक्चर क्लियर है। जनता इस समय परेशान है, हॉस्पिटलों के धक्के खा रही है, चक्कर लगा रही है, शमशान घाटों में दोबारा पुनः, मैं बोलना नहीं चाह रहा था लेकिन बोलना पड़ रहा है कि मेला लगा पड़ा है। और अगर हालात पे सही काम नहीं किया गया तो हालात बेकाबू भी हो सकते हैं। कैमरामैन पवन शर्मा के साथ राहुल शर्मा, Bharat Tv के लिए।